नमस्कार दोस्तों, Gargi Classes पर आपका स्वागत है। इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं 8 मई 2023 के एक्सप्लेन पेज के जो आर्टिकल्स हैं हमारे उनके बारे में। देखो, चार इश्यूज़ के बारे में हम Discuss करने वाले हैं। एक तो prevention of money laundering act में या उनसे संबंधित जो रूल्स हैं उसमें क्या चेंजेस किए गए हैं। दूसरा हम देखेंगे कि क्या हमारा एग्रीकल्चर एक्सपोर्ट राइज हुआ है, किस किस कमोडिटी में इंपोर्ट हमारा राइज हुआ है या फिर जो चेंजेस आए हैं एक्सपोर्ट इंपोर्ट में वो समझेंगे। तीसरा हम देखेंगे मणिपुर में Shoot at Sight के जो ऑर्डर्स हैं उसको लेकर के गवर्नमेंट के पास में क्या बैकिंग है, क्या क्या प्रोविजंस है हमारे पास में वो। और लास्ट में हम देखेंगे गोवा में अभी मार्च में फॉरेस्ट फायर लगी थी, है ना, तो उसके पीछे क्या कारण है वो जानेंगे। तो टोटल चार आर्टिकल्स है, देखते हैं इनको। फर्स्ट आर्टिकल है changes in prevention of money laundering act. देखो, गवर्नमेंट क्या है कि मनी लॉन्ड्रिंग एक्ट को जो है वो चेंज कर रही है, ठीक है। इस मनी लॉन्ड्रिंग को रोकने का जो एक्ट है उसको चेंज कर रही है, जिसमें अभी लेटेस्ट क्या चेंजेस हैं वो हम जानें। तो देखो, जो चार्टेड अकाउंटेंट्स होते हैं या कंपनी सेक्रेटरी सेक्रेटरी सीएस जिनको बोलते हैं, सी ए सी एस ये हो गए, या फिर कोई भी फाइनेंशियल ट्रांजैक्शन में किसी भी इंडिविजुअल को हेल्प करने वाले जो एंटिटीज़ हैं वो, उनको भी अब क्या किया जा रहा है, इस prevention of money laundering act के प्रोविज़न में या एम्बिट में लाया जा रहा है। देखो, मनी लॉन्ड्रिंग की अगर बात की जाए तो इसका सिंपल सा फंडा है कि एक तरीके से आप दो नंबर के पैसे को एक नंबर में कन्वर्ट कर रहे हो, ठीक है। ऐसा पैसा जिसका आपके पास में कोई रिकॉर्ड नहीं है और उस पैसे को आप वाइट मनी में कन्वर्ट कर रहे हो, ब्लैक मनी को वाइट मनी में कन्वर्ट कर रहे हो। इसको हम इस तरीके से भी देख सकते हैं कि जिस पैसे का गलत तरीके से यूज़ किया जाता है, छुप छुपा करके जो सिस्टम होता है उससे, वो होती है मनी लॉन्ड्रिंग। तो कुल मिलाकर के देखा जाए तो इस मनी लॉन्ड्रिंग के मैनेस को रोकने के लिए, इस प्रॉब्लम को रोकने के लिए prevention of money laundering act जो है वो लाया गया था, ठीक है। तो इसमें अब क्या किया जा रहा है कि जो भी पैसे को ठिकाने लगाने वाली एंटिटीज है ना, जो भी लोगों की सहायता करते हैं, जैसे सीए है, सीएस है, कॉस्ट एंड वर्किंग अकाउंटेंट्स है, ये क्या करते हैं, ये रास्ते बताते हैं कि कैसे गवर्नमेंट के लॉज में लूप होल्स अवेलेबल हैं और उन लूप होल्स का यूज़ करके लोग पैसे को ठिकाने लगाते हैं। जिस पैसे के ओरिजिन का पता नहीं है, गलत तरीके से या फिर इलीगल मैनर में एक बनाई हुई मनी है, उसको फिर बाद में आप सिस्टम में इंट्रोड्यूस करते हो अपने फ़ायदे के लिए। तो पॉइंट यहाँ पर यह आ रहा है कि इस इलीगल एक्टिविटी को कंट्रोल करने के लिए इन इंस्टीट्यूशंस का आना ज़रूरी था इस पर्टिकुलर एक्ट के अंडर में, चाहे वो सीए हो, चाहे सीएस हो, चाहे फिर work cost and works account accounts officer जो भी होते हैं वो। तो एक तो ये चेंज किया जा रहा है। दूसरा चेंज क्या किया जा रहा है कि 22 फाइनेंशियल एंटिटीज़ को ये कहा गया है कि भाई आपके पास में आधार का यूज़ करके कोई भी कस्टमर अगर कोई भी लेन देन, कोई भी फाइनेंशियल ट्रांजैक्शन करे तो आप उनको प्रॉपर आइडेंटिफाई करोगे। अब वो 22 एंटिटीज़ जो हैं फाइनेंशियल एंटिटीज़, उनमें अमेजॉन पे भी है, आदित्य बिरला हाउसिंग फाइनेंस भी है, इसके अलावा आईआईएफएल लिमिटेड भी है और भी बाकी और लगभग टोटल 22 एंटिटीज़ हैं ये।
अब देखो इन चेंजेस के पीछे मेन टारगेट क्या है। मेन टारगेट यही है कि भाई सीधी बात है कि कहीं पर भी मनी लॉन्ड्रिंग की जो प्रॉब्लम आती है ना, वो हर देखो पैसे को मैनेज करना हर किसी के बस की बात नहीं होती है, ठीक है। पैसा कमा लेना, कमाना ठीक है, पर उसको ऐसे मैनेज करना कि किसी को दिखे नहीं और वो भी सिस्टम में ना दिखे, तो उसको ठिकाने लगाने में ये सीए और सीएस जो होता है ना, या फिर या फिर ये जो कॉस्ट एंड वर्क्स अकाउंट्स होते हैं, अकाउंट ऑफिसर होते हैं, इनके पास में एक्सपीरियंस होता है, इनको आइडिया रहता है कि कौन कौन से लॉज में कहाँ कहाँ पर क्या प्रोविजन किए हुए हैं, क्योंकि इनकी स्टडी की हुई रहती है और उन लॉज में फिर लूप होल्स निकाल करके उस मनी को ठिकाने लगवा देते हैं। तो ऐसे में इन एंटिटीज़ को, इन इंस्टीट्यूशंस को भी अभी कवर किया जाएगा। इससे क्या होगा कि मनी लॉन्ड्रिंग की प्रॉब्लम को रोकना पॉसिबल हो पाएगा, एक कदम और आगे हम बढ़ पाएंगे। तो देखो मार्च में फाइनेंस मिनिस्ट्री ने मनी लॉन्ड्रिंग रूल्स में चेंजेस किए, जिसमें एनजीओज को भी इंक्लूड किया गया था, नॉन गवर्नमेंटल ऑर्गेनाइजेशंस है ना, उनको भी इंक्लूड किया गया था। इसके अलावा अब जो चेंजेस किए गए हैं इनमें सी ए सी एस इनको भी इंक्लूड कर दिया गया है। इसके अलावा ये जो मनी लॉन्ड्रिंग रूल्स हैं इनमें पीईपीज का भी कॉन्सेप्ट डाला गया है। पीईपीज का मतलब हो जाता है पॉलिटिकली एक्सपोज्ड पर्सन्स। इसका मतलब ये हो गया कि फॉरेन पॉलिटिकली एक्सपोज्ड पर्सन, वो इंडिविजुअल्स वो इंडिविजुअल्स जिसको किसी विदेशी आ, सरकार के द्वारा या विदेशी या फिर किसी दूसरे देश के द्वारा किसी भी पब्लिक फंक्शन के लिए एंट्रस्ट किया हुआ है। एंट्रस्ट का मतलब हो गया कि आपको कोई जिम्मेदारी दे रखी है, सरकार ने कोई जिम्मेदारी दे रखी है, आप सरकारी बंदे हो, कुल मिलाकर के किसी दूसरे देश की सरकार के बंदे हो आप, ये मानो। तो आप क्या हो गए कि एक तरीके से पॉलिटिकली एक्सपोज्ड पर्सन हो गए, और वो भी कौन, फॉरेन। तो इस तरीके से एफ पी पीस को भी इसमें इंक्लूड अब किया जा चुका है। इसका मतलब मान लो कि कोई यूएसए का बंदा है, ठीक है, उस इंडिविजुअल को वहाँ के द्वारा, वहाँ के सिस्टम के द्वारा, यूएसए के सिस्टम के द्वारा कोई पब्लिक फंक्शन, मान लो कि कोई इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलप करने का प्रोजेक्ट या कुछ मिला हुआ है, राइट। अब वो क्या है कि वो इंडिविजुअल उस जिम्मेदारी को पूरी करेगा, और वो जिम्मेदारी किसकी है, गवर्नमेंट के बिहाफ पे। तो इस तरीके से क्या हो गया कि वो पॉलिटिकल इंडिविजुअल हो गया। इस तरीके से अगर वो बंदा इंडिया में या कहीं पर भी आकर के उस पैसे को यूज़ करता है, जैसे आप कई बार देखते हो कि इंडिया में कमाया हुआ पैसा, दो नंबर में कमाया हुआ पैसा फिर बाहर जाता है, फिर वहाँ जा कर के घूम करके वापस से इंडिया में आता है और वो इन्वेस्टमेंट का नाम ले लेता है, ठीक है। तो इस तरीके से वो आप आपने सुन आपने पढ़ा भी होगा ये कि बेस इरोजन प्रॉफिट शेयरिंग का कॉन्सेप्ट होता है कि पैसे का ओरिजिन नो डाउट इंडिया है, पर इसके बारे में किसी को पता नहीं पड़ेगा। क्यों? क्योंकि आपने वो पैसा इंडिया से कमा करके मॉरिशस, पनामा या फिर कोई और दूसरे कंट्रीज, आयरलैंड, ऐसे कंट्रीज में वो पैसा पहुंचा दिया जाता है। और वहां पर फिर आप देखते हो कि कोई एंटिटी में आप पैसा इन्वेस्ट कर देते हो नाम पर, ठीक है। जैसे आपने पनामा पेपर लीक्स के बारे में पढ़ा हो तो अमिताभ बच्चन का, इनका सबके बड़े बड़े लीडर्स का नाम आया था, ठीक है जी, कि इनका वहाँ पर कंपनी बनाई हुई है, और वो कंपनियाँ केवल पेपर पर होती हैं और उन कंपनियों को फिर शेल कंपनी बोली जाती है। अब वो पैसा ला करके आप इन्वेस्ट कर देते हो कहाँ पे, इंडिया में। तो ऐसे में ओरिजिन तो उस पैसे का इंडिया से है, पर वो पैसा आया हुआ कहाँ से माना जाएगा, पनामा से, आयरलैंड से, इन मॉरिशस से, इन कंट्रीज से। तो प्रॉब्लम क्या आती है कि यहाँ पर ये जो दो नंबर का पैसा है इसको ट्रेस करना मुश्किल हो जाता है। तो ऐसे में ऐसे में फॉरेन कंट्रीज में भी जो भी पब्लिक फंक्शंस को परफॉर्म करने वाले इंडिविजुअल्स हैं उनको आप पॉलिटिकली एक्सपोज्ड पर्सन बोलोगे, और उनको भी अब prevention of money laundering act के अंडर ला दिया गया है। इससे क्या होगा कि फॉरेनर्स का जो इन्वॉल्वमेंट होता है मनी लॉन्ड्रिंग में उसको भी टैकल करना पॉसिबल हो पाएगा। वो कौन हो सकते हैं वो देख लो, स्टेट्स और गवर्नमेंट्स, मान लो सरकार या फिर सरकारी सिस्टम हो सकता है किसी भी देश का, इंडिया के अलावा कोई सीनियर पॉलिटिशियन है, कोई सीनियर गवर्नमेंट या जुडिशियल मिलिट्री ऑफिसर है, कोई भी हो सकता है, मतलब सरकारी बंदा, वो इस डेफिनेशन में आ जाएगा। और उसके द्वारा अगर कोई भी मनी लॉन्ड्रिंग की एक्टिविटी की गई तो PMLA एक्ट के अंडर में उसके खिलाफ कार्रवाई हो जाएगी। तो ये दो प्रोविजन यहाँ पे हमने देखे। अब सवाल ये आता है कि ये चेंज किए क्यों गए हैं। देखो इसके पीछे एक ही लॉजिक है। देखो इंडिया जो है वो मनी लॉन्ड्रिंग, टेरर फाइनेंसिंग, इन सबको लेकर के बहुत ज़्यादा कंसर्न है। डेमोक्रेसी है, प्रॉब्लम है ये हमारे रहती है, तो इसको टैकल करना ज़रूरी हो जाता है। रही सही में 2023 के लास्ट में फाइनेंशियल एक्शन टास्क फोर्स है ना, जो ग्लोबल मनी लॉन्ड्रिंग और टेररिस्ट फाइनेंस वॉच डॉग है, जो मॉनिटरिंग करता है, जिस फाइनेंशियल एक्शन टास्क फोर्स ने पाकिस्तान को ग्रे लिस्ट में डाला हुआ था, जिसकी वजह से पाकिस्तान को आज फंडिंग नहीं मिल रही है, ठीक है, उसका रिव्यू, वो उसका असेसमेंट होगा, ठीक है, उसके द्वारा अलग अलग इकोनॉमीज को असेस किया जाएगा कि हाँ भाई कहाँ कहाँ पर मनी लॉन्ड्रिंग की प्रॉब्लम को और टेररिस्ट फाइनेंसिंग को रोकने के लिए अच्छे अच्छे प्रोविजन कर रखे हैं, नहीं कर रखे तो फिर उनको अकॉर्डिंगली ट्रीट किया जाएगा, कैटेगरी में डाल दिया जाएगा। फिर उसके बाद में उनको अगर कोई भी फाइनेंशियल असिस्टेंस की रिक्वायरमेंट होगी इंटरनेशनल कम्युनिटी या इंटरनेशनल जो भी फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन है उनसे, तो उनमें प्रॉब्लम आने लग जाती है। तो कुल मिलाकर के क्या है यहाँ पे कि एफ ए टी एफ का रिव्यू, एफ ए टी एफ के द्वारा जो असेसमेंट किया जाने वाला है उसमें हम कोई भी कमी नहीं छोड़ना चाहते हैं, क्योंकि मनी लॉन्ड्रिंग और टेररिस्ट फाइनेंसिंग ये बहुत बड़ी प्रॉब्लम है। दूसरा, जो पीपल ऑफ एक्सपोज्ड, आप कह सकते हो पॉलिटिकली एक्सपोज्ड पीपल जो होते हैं उनकी बात करें तो ये आइडिया कहाँ से पिक किया हुआ है। देखो 2008 में आरबीआई के द्वारा अपने केवाईसी नॉर्म्स के बारे में कुछ अपडेट्स दिए गए थे, जिसमें ये बोला था कि जो पॉलिटिकली एक्सपोज्ड पीपल हैं, बोलो आप उनको भी इंक्लूड करो, उनको भी आप ट्रेस करो कि कहीं वो मनी लॉन्ड्रिंग में इन्वॉल्व तो नहीं है, ठीक है, चाहे वो दूसरे देश का राष्ट्रपति भी हो सकता है, प्रधानमंत्री भी हो सकता है, डिफेंस मिनिस्टर भी हो सकता है, तो बोला उनको भी चेक करना ज़रूरी है। और ये जो अपडेट्स किए गए हैं, ये जो चेंजेस किए गए हैं, जिसमें सी ए, सी एस या फिर जो कॉस्ट एंड वर्क्स मैंने अकाउंट्स देखने वाले बंदे हैं, या फिर एनजीओज हैं, इनको आपने इस prevention of money laundering act के अंडर में ला दिया है। तो उसके पीछे लॉजिक क्या है कि फाइनेंशियल एक्शन टास्क फोर्स की जो गाइडलाइंस है ना, उनको फॉलो करते हुए ये सारा किया गया है। अब आपको क्या करना है, देखो prevention of money laundering act के बारे में एक बार रिवीजन कर लेना है UPSC पॉइंट ऑफ व्यू से, फिर आपको फाइनेंशियल एक्शन टास्क फोर्स के बारे में पढ़ लेना है, ठीक है। तो ये इस आर्टिकल में पॉइंट्स थे। आगे चलते हैं। अगला आर्टिकल है shoot at sight in Manipur, legal basis of government's order. देखो गवर्नमेंट ने ये अनाउंस कर दिया कि अगर कोई भी आपको दिखे, ठीक है, साथ घूमता फिरता, ठीक है, जिसके ऊपर डाउट लगे कि हाँ भाई बंदा जो है वो कुछ कॉन्स्पिरेसी कर रहा है। अब आप यहाँ देखो ट्रक को जला दिया, आसपास में दुकानों में आग लगा दी, तो बोला ऐसे कोई तत्व दिखें तो उनको वहीं पे शूट कर दो। ये ऑर्डर गवर्नमेंट ने दे दी है। अब इससे संबंधित क्या है प्रोविजन हमारे पास में, गवर्नमेंट किन प्रोविजन से ये पावर ड्रॉ करती है वो अगर जाने तो देखो मणिपुर में जो प्रॉब्लम है वो आपको पता है ही क्या प्रॉब्लम है, हमने अच्छे से डिस्कस किया प्रीवियस डिस्कशंस में, आपको ध्यान होना चाहिए। और अगर आज पहली बार आपने वीडियो देखा है तो प्रीवियस वीडियोस के डिस्कशन आप जरूर देख लो, पिछले एक हफ्ते की देख लो, एक्सप्लेन और एडिटोरियल दोनों समझ में आ जाएगा सारा। अब देखो बात है कि जो डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट है उनको ये अलाउ कर दिया गया है गवर्नमेंट के द्वारा कि जी shoot at sight order, that means अगर कहीं पर भी आपको लगे कि प्रॉब्लम ज़्यादा होने वाली है या कुछ लोग मिलकर के कुछ कॉन्स्पिरेसी कर रहे हैं, इस तरीके के वायलेंस को और बढ़ावा दे सकते हैं, तो वहीं पे आप शूट कर सकते हो, इस तरीके का ऑर्डर दे दिए गए। अब हम देखते हैं कौन कौन से कानून हैं जिनमें ये प्रोविजन दिए हुए हैं। इसमें देखो एक तो सेक्शन 41 से सेक्शन 60 और सेक्शन 149 से 152, ये है सीआरपीसी जो कोड ऑफ क्रिमिनल प्रोसीजर है 1973 का, उसमें दिया हुआ है कि शूट एट साइट जो है वो स्टैट्यूटरी पावर के बेसिस पे आप डिक्लेयर कर सकते हो, जिसमें ये होता है कि एक इंडिविजुअल जो है वो ऑफेंस करने से बच सके, ठीक है, या ऑफेंस करने वाला है। इसके अलावा आर्म्स अफ्सपा एक्ट जो है ना, arms forces power act of 1958, इसका भी सेक्शन 3A वो क्या कहता है कि इसमें फिर आप कह सकते हो 1972 में अमेंडमेंट किए गए थे। इस अमेंडमेंट के बाद में आप देख लो the arm forces Assam and Manipur special powers amendment act of 1972, इसमें ये था कि कोई भी डिस्टर्ब्ड एरिया है तो वहाँ पर आर्म फोर्सेस जो हैं वो इस तरीके के एक्शन ले सकती है। इसका मतलब शूट एट साइट वाला जो कॉन्सेप्ट है वो इन लॉज में भी अवेलेबल है। इसके अलावा इंडियन पीनल कोड की बात करें तो आईपीसी में 76 नंबर का जो सेक्शन है वो ये कहता है कि सोल्जर्स जो हैं उनको ये अलाउ किया जाता है कि अगर उनको सुपीरियर ऑफिसर से ऑर्डर मिले हुए हैं, ठीक है, सोल्जर्स को, कि अगर आपको कहीं पर भी ऊंच नीच होती हुई दिखे तो आप वहाँ पर शूटिंग शूट कर सकते हो, ठीक है, तो उस केस में उसको ऑफेंस कंसिडर नहीं किया जाएगा। तो ये प्रोविजन दिया हुआ है आईपीसी के 76 सेक्शन में। सिमिलरली जो सीआरपीसी है 1973 की, उसके सेक्शन 144 में अगर देखें तो उसमें क्या दिया हुआ होता है कि अर्जेंट नीड आ गई, ठीक है, कि कोई ना कोई डर बना हुआ है, ठीक है, कहीं पर भी कोई भी वायलेंस अगर क्रिएट हो सकती है, तो इसी सेक्शन 144 के क्लॉज 3 में इस तरीके के प्रोविजन दिए हुए हैं जिसमें Shoot at साइट का जो प्रोविजन है वो ड्रॉ कर सकते हैं आर्म फोर्सेस। तो कुल मिलाकर के ये अलग अलग लॉज हैं, अलग अलग सेक्शंस हैं जहां पर Shoot at Sight को सपोर्ट मिलता है। तो ये थोड़ा ध्यान रख लेना भाई, याद रख लेना। अब सवाल ये है कि कोर्ट के पास में क्या ऐसे कोई केसेस गए हुए हैं, तो कोर्ट का क्या स्टैंड है वो देखते हैं। तो देखो कोर्ट का, गुजरात हाई कोर्ट का केस है, केस का नाम है Jayantilal Mohanlal Patel versus Eric Renison and others, 1974 का केस है। इसमें ये था, इस केस में क्या बोला है कि लॉ एंड ऑर्डर को एनफोर्स करने वाली जो फोर्सेज हैं, ठीक है, चाहे पुलिस हो चाहे आर्म फोर्सेज हो, बोलो उनके पास में ऐसा कोई अथॉरिटी नहीं है कि वो अगर किसी कर्फ्यू के द्वारा, कर्फ्यू के अंडर में दिए हुए ऑर्डर को कोई इंडिविजुअल अगर तोड़ता है तो आप उसको शूट ही कर दो। इसका मतलब ये कि Shoot at Sight का जो ऑर्डर है ना, उसको यहाँ पर गुजरात हाई कोर्ट ने मना कर दिया। बोला ऐसा कुछ नहीं है कि कहीं पर कर्फ्यू लगा हुआ है, आपने बंद कर रखा है और लोग वहाँ पर निकल गए, गलती से निकल गए मान लो, तो क्या वहाँ पर आप शूट कर दोगे? तो बोला कि लॉ एंड ऑर्डर फोर्सेज है ना, उनके पास में ऐसी कोई राइट नहीं है। ये बात कही थी गुजरात हाई कोर्ट ने 1974 में। फिर सुप्रीम कोर्ट की बात करें तो 1981 में सुप्रीम कोर्ट के पास में केस था, केस का नाम है state of West Bengal versus Shiv Mangal Singh and others. इस केस में क्या कहा, इसमें कलकत्ता हाई कोर्ट का एक वर्डिक्ट आया था, उसी को सुप्रीम कोर्ट ने ठप्पा लगा दिया, that means upheld कर दिया, कंटिन्यू कर दिया। और क्या कहा कि भाई बात ऐसी है कि अगर Shoot at Sight की सिचुएशन क्रिएट होती है, प्रॉब्लमेटिक होती है सिचुएशन, तो बोलो उस केस में आर्म फोर्सेस या फिर जो लॉ एंड ऑर्डर को मेंटेन करने वाली फोर्सेस हैं वो अपना एक्शन ले सकती हैं। इसका मतलब ये हुआ कि यहाँ पर अगर सुप्रीम कोर्ट के पॉइंट ऑफ व्यू से देखा जाए तो ये चीज़ कहीं ना कहीं लॉ एंड ऑर्डर को मेंटेन करने के लिए अप्रूव की हुई है। उसमें भी आईपीसी का सेक्शन 76 था ना, उसके बेसिस पे ये बातचीत चल रही थी कि दो भाइयों को वहाँ पर गोली मार दी गई थी, ठीक है, वेस्ट बंगाल में। तो इस वजह से ये मुद्दा क्या आ गया कि जी आ, सुप्रीम कोर्ट की अगर बात आए तो Shoot at Sight वाली बात को अप्रूवल मिला हुआ है, क्योंकि सिचुएशन ही जब एकदम वल्नरेबल हो जाए, वोलेटाइल हो जाए, पता नहीं कब दंगे भड़क जाए, तो उस केस में फिर इस तरीके के डिफिकल्ट स्टेप भी लेने पड़ते हैं। ठीक है, आगे चलते हैं। नेक्स्ट आर्टिकल है फार्म एक्सपोर्ट से रिलेटेड। देखो अगर डिटेल में हम समझें तो यहाँ पर आप देख सकते हो, मोटी मोटी बात ही हम देखेंगे। एग्रीकल्चर एक्सपोर्ट और इंपोर्ट दोनों जो है पिछले साल के कंपैरिजन में परफॉर्म अच्छा कर गए। इसका मतलब 2022-23 का जो फाइनेंशियल ईयर है, 2022-23 का फाइनेंशियल ईयर कब खत्म हुआ? 31 मार्च 2023 को। तो 2021-22 के फाइनेंशियल ईयर के कंपैरिजन में 2022-23 का जो फाइनेंशियल ईयर है उसने एक्सपोर्ट और इंपोर्ट दोनों में प्लस में परफॉर्म किया है। जैसे अगर हम एग्री एक्सपोर्ट की बात करें तो एक्सपोर्ट हमने कितना किया, 53.15 बिलियन डॉलर्स का, और इंपोर्ट कितना किया, 35.69 बिलियन डॉलर्स का। जबकि ये तो 2022-23 का रह गया, जबकि 2021-22 में क्या रहा था कि हमारा जो एक्सपोर्ट था वो तो था 50.24 बिलियन, इसका मतलब एक्सपोर्ट बढ़ गया, आप देख सकते हो, और इंपोर्ट जो था वो था 32.42 बिलियन, इसका मतलब हमारा इंपोर्ट भी बढ़ा।
अब इन दोनों का डिफरेंस देखें तो 2021-22 में जो एक्सपोर्ट इंपोर्ट का जो डिफरेंस था वो हुआ करता था 17.82 बिलियन डॉलर्स का। इसका मतलब हम एग्रीकल्चर एक्सपोर्ट से पैसा कमा रहे थे। अब बात आती है कि 2022-23 में डिफरेंस कितना रहा, तो ये थोड़ा सा डिफरेंस डाउन चला गया। इसका मतलब एक्सपोर्ट के कंपैरिजन में इंपोर्ट थोड़ा ज़्यादा किया गया है 2022-23 में। तो ये डेटा आप थोड़ा सा ध्यान रखोगे, इस पर नज़र रखना। फिर हम बात करते हैं प्राइसिंग से रिलेटेड, उससे रिलेटेड। तो देखो यूनाइटेड नेशन के अंडर में फूड एंड एग्रीकल्चर ऑर्गेनाइजेशन का जो फूड प्राइस इंडेक्स है उसकी बात करें तो उसमें उसकी वैल्यू उसकी वैल्यू जो है वो आप देख सकते हो कि क्रैश कर गई, ठीक है ना। एवरेज चल रहा था 2013-14 में 119.1 पॉइंट, ठीक है ना, जो कि घट करके 90 पॉइंट पे हो गया 2015-16 में। फिर इसके बाद में ये प्राइस एक बार फिर से बढ़ती है। पिछले साल की आपको पता है कि जो कोरोना क्राइसिस था क्या हाल रहा था, ठीक है, तो उस टाइम पे एक बार फिर, फिर से एक बार हाइक देखने को मिला, कितना, 139.5। इसका मतलब महंगाई ज़्यादा थी इंटरनेशनल मार्केट में, एग्रीकल्चर कमोडिटी या फूड प्रोडक्ट्स की हम बात करें, ये तो हमने एक्सपीरियंस भी किया। अब हम देखते हैं कि किन किन चीज़ों को हमने एक्सपोर्ट किया है, उनकी डिटेल। देखो अगर हम पिछले एक साल की बात करें तो हमारा एग्रीकल्चर एक्सपोर्ट जो है उसमें मेन जो हमने एक्सपोर्ट राइस किया है वो किसका किया है, मरीन प्रोडक्ट, राइस और शुगर, इन शुगर, टेबल शुगर, ठीक है ना, उसको हमने ज़्यादा एक्सपोर्ट किया है। मरीन प्रोडक्ट का वैल्यूएशन यहाँ देख सकते हो, राइस का यहाँ पे देख सकते हो वैल्यूएशन। वैल्यूएशन में मैं नहीं जा रहा हूँ, आप खुद से एक बार नज़र डाल सकते हो, ठीक है। इसके अलावा हमने बासमती राइस मेनली किसको एक्सपोर्ट किया है, गल्फ कंट्रीज़ को, कुछ हमने यूएस और यूके को भी एक्सपोर्ट किया है। शुगर एक्सपोर्ट जो है वो थोड़ा सा राइज हुआ। अब हम बात करते हैं एक्सपोर्ट में ऐसे कौन से परफॉर्मर्स हैं जो कि फंसे रह गए, अच्छे से परफॉर्म नहीं कर पाए, और ऐसे कौन सा एक्सपोर्ट है जो हमारा रिड्यूस हुआ है। तो देखो स्पाइसेस की बात करें और बफेलो मीट की बात करें तो हमारा जो एक्सपोर्ट था ना वो 2013-14 के टाइम पे केवल 2.5 बिलियन डॉलर का होता था स्पाइसेस का, मसालों का, जिसमें क्या क्या आ गए, chilli, mint product, cumin, turmeric, ginger, coriander, fennel, ये सारे आ गए, मतलब सौंफ, मिर्ची, ठीक है, हल्दी, ये सब आ गए इसमें मिला करके। तो मसाला जो था हमारा वो एक्सपोर्ट होता था 2.5 बिलियन डॉलर का, वो बढ़ करके 2020-21 में हमारा कितना गया, 4 बिलियन डॉलर। पर 2022-23 का जो फाइनेंशियल ईयर गया ना उसमें हमें कोई अचीवमेंट प्लस में नहीं मिला। इसका मतलब स्पाइसेस का एक्सपोर्ट जो है मोर और लेस फंसा हुआ है 4 बिलियन डॉलर के लगभग। बफेलो मीट की बात करें तो ये भी लगभग लगभग जो है राइज हो नहीं रहा है, मोर और लेस फंसा हुआ है, ना डाउन जा रहा है ना प्लस हो रहा है। फिर हम बात करते हैं डिक्लाइन में। देखो एक तो कॉटन एक्सपोर्ट हमारा डिक्लाइन कर गया, एक गुआर गम, गुआर आता ना, ग्वार की खेती होती है, ग्वार बाजरा ये खेती होती है आपकी खरीफ के सीजन में, ठीक है, उसकी और ऑयल मिल्स जो है इनके एक्सपोर्ट में हमारी कमी आई है। देखा जाए तो कॉटन में एक्सपोर्ट क्यों डाउन हुआ? भाई सीधी बात है, जब हमने बीटी कॉटन इंट्रोड्यूस किया था ना, जेनेटिकली मॉडिफाइड जो क्रॉप आती है कॉटन की, उसको हमने इंट्रोड्यूस किया था, तब हमारा प्रोडक्शन राइज हुआ था और इंडिया जो था वर्ल्ड का first I mean top producer बन गया था। इवन चाइना को भी हमने क्रॉस कर दिया था। और फिर उसके बाद में एक्सपोर्ट की बात करें तो हम दूसरे नंबर के एक्सपोर्टर बन गए थे, जिसमें पहले नंबर पे एक्सपोर्टर यूएस था, दूसरे नंबर पे इंडिया आ गया था। पर अब जैसे जैसे टाइम बीतता है वैसे वैसे बीटी कॉटन की भी कुछ कमियां हाथ लग गई, ठीक है, मतलब पहले बीमारियों से बच सकता था, बीमारियां लगने लग गई हैं, कीड़े भी लगने लग गए हैं, ठीक है। अब उससे क्या होने लग गई है, प्रोडक्टिविटी हो गई डाउन। इसकी वजह से क्या होने लग गया कि अब प्रोडक्टिविटी कम आ रही है तो एक्सपोर्ट करने के लिए भी हमारे पास बचता नहीं है। दूसरा, न्यू जीन टेक्नोलॉजी के बेसिस पे नए बीज तैयार हैं कॉटन के, पर उनको हम अलाउ नहीं कर रहे हैं क्योंकि फार्मर्स हैं वो रोड पे आ जाते हैं फिर, और रेगुलेटरी रिजीम को पास आउट नहीं कर पा रहे हैं वो, मतलब नई टेक्निक के बेस जो नए बीज तैयार हैं कॉटन के वो उतने क्वालिटी के नहीं है जितने रिक्वायर्ड हैं, इस वजह से इसकी प्रोडक्शन में डाउन जा रहा है, ठीक है, तो एक्सपोर्ट भी डाउन हो गया। गुआर गम की बात करें तो गुआर गम का मेन काम कहाँ आता है, ये देखो जो चट्टानों में से ऑयल और गैसेस निकलती है ना, तो उनके साथ में गुआर गम को मिक्स किया जाता है। उससे क्या होता है कि वो आप कह सकते हो कि एक तरीके का तो मोट मतलब उस शेल ऑयल और गैस को क्या करता है, ग्वार गम जो निकलता है, ग्वार से जो गम निकलता है, गोंद है ना, उससे उसकी थिकनेस है वो बढ़ जाती है और उससे उसका एक्सट्रैक्शन बड़ा आसान हो पाता है। तो ग्वार जो है वैसे तो नॉर्मली देखा जाए ना तो फॉडर की तरह भी यूज होता है, गायों को और इनको चरा चारे में इनमें भैंसों को इनके दिया जाता है, दूध अच्छा होता है इससे। पर दूसरा इसका यूज़ किस में किया जाता है, और, और शेल ऑयल और गैसेस को एक्सट्रैक्ट करने में भी। अब इसमें भी क्या हो रहा है कि कहीं ना कहीं डिक्लाइन देखने को मिल रहा है एक्सपोर्ट पॉइंट ऑफ व्यू से देखा जाए तो, ठीक है जी, ये पॉइंट हो गया। फिर आ जाओ इंपोर्ट की बात करें तो इंपोर्ट देखो हमारा वेजिटेबल ऑयल है वो हमारा इंपोर्ट लगातार बढ़ रहा है। हमारी रिक्वायरमेंट का लगभग साठ परसेंट जो वेजिटेबल ऑयल है वो हम इंपोर्ट से ही फुलफिल करते हैं। इसके अलावा देखा जाए तो पल्सेस पे जो डिपेंडेंसी थी वो हमारी अब लगभग लगभग दस परसेंट हो गई है। इसका मतलब ये कि जो हम दालों का इंपोर्ट किया करते थे ना, ठीक है, मोटी मोटी बात करें दालों की इंपोर्ट की बात करें तो वो 4.24 बिलियन डॉलर्स के लगभग, ठीक है, 2016-17 में थी, वो अब घट करके कितनी हो गई है, 1.94। इसका मतलब इंपोर्ट जो है दालों का कम हुआ है। इसके अलावा स्पाइसेस भी हम कुछ इंपोर्ट करते हैं, कैशू, कॉटन, इनकी बात भी करें, इनकी बात करें तो इनके हम पहले नेट एक्सपोर्टर हुआ करते थे, ठीक है, पर अब क्या हो रहा है, धीरे धीरे हम इनकी कॉम्पिटिटिवनेस जो है इतनी शो नहीं कर पा रहे हैं, ठीक है जी, हम क्या कर रहे हैं, इम्पोर्टर बन गए हैं। इसका मतलब क्या हुआ कि हमें सस्ते में ये चीज़ें मार्केट में मिल रही है इंटरनेशनल मार्केट में, क्योंकि इंटरनेशनल मार्केट में जो प्राइसेज हैं वो अभी बहुत डाउन जा चुकी है एग्री प्रोडक्ट्स की। फिर बात करें रिस्क, देखो एक तो इंटरनेशनल प्राइस हमेशा रिस्क बनी रहती है एग्रीकल्चर प्रोडक्ट के लिए। भाई रशिया यूक्रेन वॉर के बाद में जिस तरीके से जो फूड प्राइस इंडेक्स है वो 139 बेसिस पॉइंट, मतलब 139, 139 पॉइंट पे चला गया, जो 113 119 के एवरेज पे चलता है, तो वो एकदम से महंगाई बढ़ जाना, एक तो ये प्रॉब्लम रहती है। दूसरा, हमारे यहाँ पर फूड इन्फ्लेशन अभी भी बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम वाली सिचुएशन बनाए हुए हैं। और फिर हमें पता ही है कि अभी मानसून आउटब्रेक भी होगा, और मानसून में ये बताया जा रहा है कि second half of monsoon, that mean September और अगस्त वाले दो महीने हैं, अगस्त सितंबर के, बोले इस महीनों में मानसून पे अल नीनो का भी इफेक्ट आएगा। तो बोले ये दो फैक्टर्स हैं, ये कहीं ना कहीं हमारे लिए एक्सपोर्ट को प्रॉब्लम भी कर सकते हैं। तो ये चीज़ें हो गई हमारे एग्री एक्सपोर्ट से रिलेटेड। आगे चलते हैं, अगला आर्टिकल है गोवा में देखो मार्च महीने में फॉरेस्ट फायर लगी है, उससे संबंधित। देखो गोवा में एक वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है जिसका नाम है महादेई वाइल्ड लाइफ सेंचुरी। वहाँ पर आग लगी और आग लगने के बाद में नेवी एयरफोर्स के हेलीकॉप्टर से पानी डाल करके और हवा उससे आग को कंट्रोल किया गया। तो इसके पीछे जब एक रिपोर्ट मतलब एक सर्वे करवाया गया गवर्नमेंट के द्वारा, तो उस सर्वे में फॉरेस्ट डिपार्टमेंट के इंडिविजुअल्स इन्वॉल्व थे, तो उन्होंने अपनी रिपोर्ट पब्लिश सबमिट की अभी गवर्नमेंट को। और उस रिपोर्ट में क्या बोला है, एक तो लंबे समय तक सूखा पड़ना, दूसरा टेम्परेचर राइज होना, तीसरा ह्यूमिडिटी कंटेंट है कम, और चौथा अलग अलग एरियाज में छोटी मोटी आग लगना। बोले ये कई कारण है जिसकी वजह से गोवा में मार्च महीने में आग लगी थी। जबकि दूसरी तरफ एनवायरमेंटल एक्सपर्ट्स और ओपोजिशन पार्टीज ये कह रही हैं, बोले ये आग जो थी ये मैन मेड थी, इसका मतलब किसी ने जानबूझ करके आग लगाई है, या फिर ये कह दो कि किसी ने सिगरेट पी ली और सिगरेट का जो बर्ड है वो जलता हुआ ऐसे ही छोड़ दिया, फिर वो जो सूखा पूरा बचा हुआ कह सकते हैं ना जो रेजिड्यू होता है, है ना, तो वो उसने आग पकड़ ली, इसकी वजह से ही हो गया। अब देखो ये एलिगेशंस वाली बात अलग है, एक तो ये ध्यान रख लेना Mhadei wild life sanctuary recently news में था, कहाँ है थोड़ा ध्यान रख लेना। अब रिपोर्ट में क्या बात आई है वो देखते हैं। देखो ये बताया जा रहा है कि लगभग 74 इंसिडेंट्स देखने को मिल गए हैं आग के मार्च महीने में, मार्च महीने के पहले 15 दिन में, ठीक है, जो कि आप देख लो कि पिछले साल के कंपैरिजन में बहुत ज़्यादा है, डबल से भी ज़्यादा हो गया, ठीक है। फिर इसके अलावा ये बताया जा रहा है एक्सट्रीम वेदर कंडीशन, बोला इतनी ज़्यादा गर्मी पड़ने लग गई कि जो फॉलिएज है या फिर जो पेड़ पौधे हैं वो सूख जाते हैं, इसकी वजह से ड्राइनेस हो जाती है और वो आग पकड़ लेते हैं किसी वजह से। मॉइस्चर कंटेंट बोला हवा में इतना रहा नहीं, ना मिट्टी में इतना रहा, टेम्परेचर बढ़ रहा है, तो इस वजह से आग लग गई। फिर ये पूछा गया कि फिर ये बताया गया कि कारपेट अगर सूखा, कारपेट का मतलब हो गया कि वही पत्तियां और ये सारे नीचे गिरे रहते हैं सूखे सूखे, तो आग पकड़ने में जोर नहीं आता, ठीक है। इसके अलावा ये बताया जा रहा है कि मानसून जो है वो इतना अच्छा परफॉर्म नहीं कर पाता, तो उसकी वजह से भी प्रॉब्लम आती है। जैसे कर्नाटका में जो आग लगी थी कर्नाटका के जंगलों में, तो उसमें भी एक प्रॉब्लम हाईलाइट की गई थी। तो देखो मोटी मोटी तो ये है, ड्राइनेस एक अपने आप में बहुत बड़ा कारण है। एक ये बताया जा रहा है कि खेती करने के लिए जो स्लैश एंड बर्न वाला जो कॉन्सेप्ट यूज होता है, शिफ्टिंग कल्टीवेशन वाला, उसमें क्या होता है, जैसे आप ये नॉर्थ ईस्ट तो नहीं है, नो डाउट गोवा डेवलप्ड है स्टेट, तो यहाँ पर क्या करते हैं, काजू की खेती करने वाले जो किसान होते हैं ना, वो जंगलों में आग लगा देते हैं काट करके, तो बोला उसकी वजह से भी कई बार आग फैल जाती है। इसके अलावा गोवा ऐसा स्टेट है जहाँ पर क्राउन फायर्स नहीं देखने को मिलती। क्राउन फायर का मतलब क्या होता है कि पेड़ की जो कैनोपी होती है ना, उसमें हमारे यहाँ पर आग देखने को नहीं मिलती है। जनरली आग मिलेगी तो कहाँ पे, ग्राउंड पे ही मिलेगी। अब हमारे यहाँ पे गोवा में ये ज़्यादा हाइट के जो पेड़ हों उनमें आग क्यों नहीं मिलती? देखो ऑस्ट्रेलिया, कैलिफोर्निया, या आपने सुना होगा कि यहाँ पर जंगलों में आग लगी थी पिछले साल, तो वो आग की वजह था फ्रिक्शन, पेड़ से पेड़ टकरा जाता है और हवा चलने की वजह से वो रगड़ खा करके और फिर आग पकड़ लेते हैं, ठीक है। तो बोले ये प्रॉब्लम गोवा में नहीं है, ठीक है। इसके अलावा देखा जाए तो फॉरेस्ट सर्वे ऑफ इंडिया के अकॉर्डिंग तो, तो जो satellite based fire monitoring system काम करता है, उसमें ये पता पड़ा है कि हमारे देश में एक मार्च से दो बारह मार्च के बीच में लगभग बयालीस हज़ार सात सौ निन्यानवे आग के इंसिडेंट देखने को मिले थे, जो कि पिछले साल के कंपैरिजन में जस्ट डबल से भी ज़्यादा हो गए हैं। तो इसका मतलब फॉरेस्ट फायर हमारे लिए बहुत बड़ी प्रॉब्लम क्रिएट करने वाला है। अब एनवायरमेंटलिस्ट और अपोजिशन पार्टी का कहना है कि बोला वेस्टेड इंटरेस्ट वाले लोग हैं ना, वो बोला इस तरीके की आग लगा देते हैं। कैसे कि जंगल में जो पत्ते झड़े हुए रहते हैं वो नीचे गिर जाते हैं, सूखे रहते हैं, और उनको आग लगाने से क्या होगा, आसपास का जंगल का एरिया खाली हो जाएगा और फिर उस एरिया को डेवलपमेंट का नाम लेकर के सरकार कुछ और काम में ले लेगी। तो बोले ये अपने आप में साजिश है, तो ये एलिगेशन लगाए जा रहे हैं। चलिए अब जो मेन बात है ये है इस पैराग्राफ की, जो आपको मोटी मोटा ये लिख ही लेना है। देखो अप्रैल 2022 में एक स्टडी का नाम है जिसका नाम है managing forest fires in a changing climate. इसको पब्लिश किया था पब्लिक पॉलिसी थिंक टैंक है काउंसिल ऑफ एनर्जी। उसमें ये environment and water, council of energy environment and water, उसके द्वारा रिलीज किया गया था। उसमें ये बताया गया था कि हमारे यहाँ पर बासठ परसेंट से ज़्यादा, बासठ परसेंट से ज़्यादा जो हाई इंटेंसिटी फॉरेस्ट है ना, मतलब बासठ परसेंट से ज़्यादा जो हमारे स्टेट्स हैं वो हाई इंटेंसिटी फॉरेस्ट फायर के लिए वल्नरेबल है। इसका मतलब बहुत ज़्यादा आग लगने के लिए रेडी है, इतना ज़्यादा प्रॉब्लम हो चुकी है क्लाइमेट चेंज की वजह से, सूखे की वजह से। थोड़ी सी भी आग लग गई तो ज़बरदस्त आग में कन्वर्ट हो सकती है वो, ठीक है। फॉरेस्ट फायर है वो बहुत ज़्यादा फ्रीक्वेंट हो चुकी है। इसके अलावा आंध्र प्रदेश, उड़ीसा, मध्य प्रदेश, महाराष्ट्र, छत्तीसगढ़, उत्तराखंड, तेलंगाना और नॉर्थ ईस्टर्न स्टेट्स की बात करें तो ये फॉरेस्ट फायर के लिए बहुत ज़्यादा प्रोन है, वल्नरेबल है। और इसके बाद में मिजोरम में सबसे ज़्यादा आग के इंसिडेंट देखने को मिले हैं पिछले दो दशकों में, और उसमें भी दो ऐसे डिस्ट्रिक्ट्स हैं पिछले, मतलब कुछ ऐसे डिस्ट्रिक्ट्स हैं मिजोरम के जहां पर 95% तक केसेस देखने को मिले हैं फॉरेस्ट फायर के। तो ये एक इंपॉर्टेंट बात हो गई। इसके अलावा Indian state of forest report ISFR 2021 के हिसाब से देखें तो कंट्री का जितना फॉरेस्ट एरिया उसमें 36% एरिया बहुत ज़्यादा आग के लिए वल्नरेबल है, प्रोन है, आग लग सकती है, जिसमें 6% तो very high highly fire prone है और 4% एक्सट्रीमली प्रोन है। इसका मतलब यहाँ पर तो आग लगना बहुत रेयर है कि बच सकें हम, 4% वाला एरिया। तो ये ISFR वाला डेटा, ये जो अंडरलाइन किया हुआ कंटेंट है ये अच्छे से आप देख लेना। डिस्कशन में यही था, ये लेंदी था कल, एक्चुअली मैं लेट हो गया इस वजह से वीडियो नहीं डाल पाया था, ठीक है। आज वाला वीडियो आपको मिल जाएगा। Thank you very much.